तो दोस्तो एक बार फिर नई वीडियो के साथ आप लोगों के लिए हाजिर हूँ तो दोस्तो आज हम बात करेंगे व्यूज की व्यूज नहीं आ रहे है ना चलिए इस वीडियो को पूरा देखते हैं देखोगे ना लास्ट तक देखना ठीक है तो आज मैं आपको बदाऊँगा उन लोगों के लिए ये वीडियो है जिनके ना टाइटल्स काम कर रहे है ना टैग्स काम कर रहे है ना डिस्क्रिप्शन काम कर रहे है व्यूज नहीं आ रहे है यार चलिए शुरू करते हैं आज खाब वीडियो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दोस्तों हैस्टैग्स के बारे में तो हैस्टैग्स के बारे में अपने सुना होगा लेकिन आपको बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको पता है कि यूज कैसे करने हैं किछ लोगों पता भी नहीं है यूज कैसे करने है तो यूज कैसे करने है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ देखो Sクreen के उपर अपने description के जो आपका नीचे वाला सबसे लास्ट मिल description में आपने पांचे hashtags लगाने है और hashtags लगाने कैसे है हैश्टेग लगाने का सबसे बड़ी है तरीका है जैसे कि आप वीडियो मालों आपने वीडियो बनाया है कि how to cook paratha ठीक है तो without space hashtag लगा के how to cook paratha paratha कैसे बनाए paratha बनाने की सबसे असान तरीका या कुछ भी लिख सकते हो ठीक है hashtag लगा के ठीक है या फिर ऐसे लिखते हो simple hashtag और पराठा recipe आलू पराठा hashtag प्याज पराठा hashtag मेथी पराठा एनिधिंग ठीक है तो hashtags बहुत simple ऐसे लगते हैं और अगर आपको नहीं बदा है hashtags कैसे फिर भी idea नहीं लग रहा है मेरी description में जाओ मैंने लगा रखे हैं यार मेरे देख लो ऐसे लगाने है ठीक है और इनकी वज़ा से कितना फायदा होता है वो में अभी proof आपको दिखाऊंगा ठीक है तो अपने channel का खुद का मैं आपको दिखाऊंगा यहां पर स्क्रीन पर ले जाके कि hashtag से मुझे कितने views आते हैं तो इस video को बिलकुल आखिर तक देखाऊंगा तुमारे बहुत काम की है new YouTubers की खासकर जिनके tags, title, description काम नहीं कर रहे हैं उनको hashtags मदद करेंगे यार लगाए अगर हो और एक बाद और की hashtags को कभी भी tags वाले option में नहीं लगाना है सिर्फ description में कहां लगाना है description यास description पर लगाना है ठीक है तो चलिए शुरू करते हैं मैं आपको mobile की screen के उपर ले चलता हूं और ध्यान से देखिए और सीखिए तो दोस्तों आपको अपने YouTube चैनल के creator studio में जाना है जो आपके पास mobile में application है उसमें आपको इस तरह से option में जाके analytics में आना है और analytics में आने के बाद आपको आना है discovery के अंदर तो discovery के अंदर आपको यहां पर थोड़ा सा scroll down करोगे तो यहां पर एक option मिलेगा top YouTube searches ठीक है आप इसके उपर click कर लें ठीक है अब मैं आपको यहां पर दिखाता हूं hashtags के क्या जलवे हैं ठीक है तो सबसे पहले यह देख लेते हैं पिछले 90 days का मैं आपको दिखाने जा रहा हूं ठीक है अब ध्यान से इसमें देखना ठीक है यह एक hashtag यह दूसरा यह तीसरा यह चौथा य यह भी hashtag लगा हुआ है hashtag का मतलब समझ रहे हो ना है शुरू में आपको यह वाला symbol देखेगा hashtag का उसके बाद यह देखिए यह देखिए यह देखिए यह देखिए कितने hashtags हैं देखो तो यह क्या बता रहा है कि इतने यह जो hashtags यहां पर आ रहे हैं और इनके सामने आपको percentage ल इछले तीन महीने का मैं आपको बता रहा हूं ठीक है तो निज्जे जितना आप करके देखोगे वो percentage सामने दिखा देगा views की की इतने percent views आपको इस hashtag ने दिये तो दोस्तों hashtag के views देने का मतलब और इस percentage का मतलब है कि इसमें आपको ना तो title ने काम किया ना tags ने काम किया ना वीडियो पे जो views आए है वो इस hashtag की वज़ा से इतने percent views आए है ठीक है तो जहां जिन वीडियो के title, description और tags बिलकुल काम नहीं कर रहे हैं वहाँ पे आपको benefit मिलेगा hashtags का ठीक है ये आपको मैंने जीता जाकता सबूत दिखा दिया है ये last 90 days का searches है top YouTube इन searches की वज़ा से मुझ आप देख सकते हो कि काफी सारे जगा पे hashtags मेरे यहां पे हैं जिनकी वज़ा से मुझे कुछ कुछ percentage पे views मिले है ठीक है तो आप hashtags ज़रूर लगाए वीडियो को आगे तक पूरा देखने के लिए बहुत बहुत thank you उमीद करता हूँ आपने कौफी कुछ नया सीखा होगा ज hashtags कैसे कर देता है काम ठीक है तो ऐसी ही और वीडियो के लिए दोस्तों आप मुझे सब्सक्राइब क्यों नहीं कर लेते हैं कर लो जल्दी से कर लो अगर आप नए हो दो और लाइक ज़रूर कर देना वीडियो अगर अच्छी लग है तो मिलते हैं किसी और वीडियो में पत